पितृपक्ष स्पेशल आज हम बनाने वाले महाराष्ट्रियन स्पेशल उड़द दाल के फुले फुले वड़े। रिजल्ट देख सकते हो, देखते मुंह में पानी आ गया ना। खास करके पितृपक्ष में बनाया जाता है। जब हम वड़ा बनाते तो फूलता थोड़ा भी नहीं है। तो यहाँ पे छोटी सी छोटी सी टिप्स मैंने आपको बताई है दोस्तों। उम्मीद करूँगी आपको ये आसान सा तरीका बहुत ही पसंद आएगा। जैसे मैं तेल में से डाल एकदम फटाफट ये फूल एकदम टम जैसे गुब्बारे के जैसे। यहाँ पर मैंने आपको तोड़ के भी बताया, आप देख सकते हो रिजल्ट। और थोड़ा भी इसने ऑयल पिया नहीं, कुछ भी नहीं। उम्मीद करूँगी कि आसान सा तरीका आपको बहुत ही पसंद आएगा। यहाँ पर हमने एक कप जितनी उड़द दाल ली थी, इसे मैंने छः घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखा था। पहले दाल को अच्छी तरह से धो लेना है, क्योंकि दाल में थोड़ी बहुत डस्ट होती है ना, इसलिए दो तीन पानी धोने के बाद ही हमें इसे भिगोना है। आप देख सकते हो ऊपर का जो पानी कितना क्लीन हो गया है। तो दाल को हमने पहले ही भिगो के रखा था, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाता ना, इसलिए दाल छः घंटे के बाद हम लोग एक बार चेक करेंगे, अच्छी तरह से भिगो कर हो चुकी है। आप देख सकते हो परफेक्ट। यहाँ पे एक बर्तन ले लेती हूँ, यहाँ पे एक छन्नी ले लेती हूँ और जो दाल हमने भिगो के रखी थी वो इसके अंदर हमें डाल देनी है। आप देख सकते हो दाल में जो भी पानी होगा ना वो हमें नहीं चाहिए दोस्तों। यदि पानी होगा ना दाल के अंदर तो फिर हम जो वड़े बना रहे ना पूरी के जैसे फुले फुले, तो फूलेंगे नहीं, पूरे फ्लैट हो जाएंगे। तो दाल को अच्छी तरह से निथार के हमें लेना है, पानी थोड़ा भी नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान देना है। इसलिए यहाँ पे हमने छन्नी का यूज़ किया है। आप देख सकते हो अभी इसे ऐसे ही छोड़ देते हो, तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। अब यहाँ पे मिक्सर का बर्तन ले लेती हूँ। एक इंच अदरक का टुकड़ा लगे, इसके साथ ही हमने दस या बारह लहसुन की कलियाँ लेनी है, मैंने साथ में ही लिया है दोस्तों। छः या सात हरी मिर्च ले लेती हूँ। यदि आप इसमें ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो वड़ा तो आप इसमें कम ज़्यादा मिर्ची कर सकते हो, पर ये कम तीखी वाली मिर्ची ना, इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा ही लिया है। तो यहाँ पे ले लेते हैं आधा चम्मच जितना जीरा, इसके साथ ही हम डाल देते हैं थोड़ा सा कटा हुआ धनिया। अब इसे अच्छी तरह से बिना पानी के ही मसाले को पीस लेते हैं। यहाँ पे वड़े का मसाला हमारा बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो इसे इस तरीके से पीसना है, पानी का यूज़ थोड़ा भी करना नहीं है। यहाँ पे उड़द की दाल हमने अच्छी तरह से निथार ली। यहाँ पे मैंने दूसरा बाउल ले लिया क्योंकि वो ज़्यादा भर गया था नहीं, इसलिए देख सकते हो बहुत सारा पानी निकल गया है अच्छी तरह से। अब यहाँ पे ले लेते मिक्सर का बर्तन। अब यहाँ पे मिक्सर का बर्तन लिया है। अब यहाँ पे जो दाल हमने निथार के रखी थी वो इसके अंदर हमें डाल देनी है। हाँ दोस्तों, अभी इसे मैं दो बैच में अच्छी तरह से पीस लेती हूँ। पीसते समय पानी का यूज़ नहीं करना है। अभी आपको हर बार पानी का यूज़ नहीं डाले तो पीस कर कैसे होगा, क्योंकि दाल को हमने छः घंटे के लिए पानी में भिगो के रखी थी तो दाल ने पानी पी लिया है, तो इसके वजह से अच्छी तरह से पीस कर हो ही जाते हैं। तो पानी का आवश्यकता हमें यहाँ पे लगती नहीं है। तो दाल को हम पीस लेते हैं अच्छी तरह से। अब दाल को हमने अच्छी तरह से पीस लिया, इसे एक बाउल में हमने निकालिया। आप देखो कितनी एकदम गाढ़ी है। इस तरीके से ज़्यादा पतला बैटर होगा ना तो ये जो वड़े हमारे फूलेंगे नहीं है, और इस तरीके से बैटर होगा तो वड़े एक नंबर फूलेंगे, जैसे हमारी नॉर्मल पूरी होती ना वैसे ही फूलते टम टम जैसे, है ना। अब यहाँ पे जो मसाला हमने पीस कर रखा था वो इसके अंदर हमें पूरा ही डाल देना है। इसे मैं हाथों से डाल देती हूँ। मसाला डाल दिया। अभी यहाँ पे डालेंगे पाव चम्मच जितनी हल्दी। हल्दी के साथ हम डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी मिर्ची पाउडर। सिर्फ यहाँ मैंने कलर के लिए यूज़ किया दोस्तों, कलर अच्छा आता ना वड़े में इसलिए। यदि ना हो तो स्किप कर सकते हो, हो तो आप डाल सकते हो, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हो तो भी चलेगा, क्योंकि यहाँ पर हमने हरी मिर्च, अदरक और लहसुन डाला ना, इसका स्वाद भी अच्छा लगता है खाने में। अब यहाँ पे डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार।
मैं पे डाल देती हूँ थोड़ा सा धनिया कटा हुआ। अब इसे अच्छी तरह से हाथों से मिक्स करेंगे। जो भी हमने मसाले डाले थे वो मसाले इसमें दाल के साथ मिक्स हो जाने चाहिए। इस तरीके से बैटर चाहिए दोस्तों, आप देख सकते हो इस तरीके से गाढ़ा। यदि पतला होगा ना तो फिर हमारी वड़े बराबर बनेंगे नहीं। अब आपको लगा एक बार कितनी बार आप गीता जी बता रहे हो, मैं रिपीट रिपीट इसलिए बताती हूँ दोस्तों, जब आप घर पर रेसिपी बनाओगे ना तो आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बने जैसे हमारी जैसे, इसलिए मैं बार बार आपको बताती हूँ कि बिगड़ना नहीं चाहिए बस। अब इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेते हैं मसालों को साथ दाल में। यहाँ पे अच्छी तरह से हमने मसाले को चला लिया। आप देखो अभी पहले से हल्का सा बैटर ये हल्का हो गया है, पहले कितना गाढ़ा था अब ये हल्का हो, क्योंकि मैंने इसे कंटिन्यू चला लिया है, मसाला भी मिक्स हो गया और एकदम परफेक्ट। इस तरीके से बैटर होना चाहिए एकदम गाढ़ा गाढ़ा, तभी हमारे वड़ा एकदम खाने में एक नंबर लगता है। अब हाथों को कर लेती हूँ किन और कैसे बनाया जाता है वो बता देते हैं। यहाँ पे बैटर लेना है, एक कटोरी में पानी लेना है। अभी यहाँ पे एक पॉलीथीन लेना है, जो हमारे किराने दुकान हम लोग लाते हैं ना दाल चावल, वही लेना है। इसे मैंने अच्छी तरह से धो लिया और पोंछ लिया है। अब यहाँ पे कटोरी ले लेते, कटोरी इसके अंदर हमें डाल देनी है और इसको इस तरीके से हमें पोटली बना लेनी है। आप देख सकते हो ये करने का मैं कारण बता देती हूँ, क्योंकि इजीली हमारा वड़ा निकल जाता है परफेक्ट। अभी थोड़ा सा ऑयल लगा लेती हूँ हल्का सा, फिर जब वड़ा हम करेंगे ना तो इजीली ये निकल जाए, चिपके थोड़ा भी नहीं। अभी पाँचों उंगली को हमें पानी में इसे डिप कर लेना है। देखो यहाँ पे इसे डिप करना है। अभी यहाँ पे बैटर ले लेती हूँ, क्योंकि बैटर लेंगे ना तो ये थोड़ा भी चिपकता नहीं, कुछ भी नहीं, ईजिली ये हो जाता है। तो अच्छी तरह से इसे फैला देंगे और गोल गोल शेप में इसे पूरी के जैसे बना देते हैं एकदम अच्छी तरह से। हल्का सा मैं पानी लगा लेती हूँ और अच्छी तरह से इसे गोल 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 करती जाओगे। अभी आपको गोल तो कहाँ दिख रहा है, थोड़ा आड़ा टेढ़ा दिख रहा है। इसे अच्छी तरह से ऐसे गोल गोल शेप कर लेने, फिर और अच्छी तरह से हाथों से इस तरीके से फैला देंगे। एक जैसे बनाना, इधर कम और किधर ज़्यादा, ऐसे होना नहीं चाहिए। यदि ऐसे होगा ना तो हमारी वड़ा फूलेगा नहीं दोस्तों। एक खास करके अभी श्राद्ध का महीना है तो ये बनाया जाता है दोस्तों। ये महाराष्ट्रियन स्पेशल रेसिपी, वो भी एकदम पारंपरिक है, तो हमारे यहाँ पे इसे इस तरीके से बनाया जाता है। आप देख सकते हो अभी एक जगह मैंने ऑयल गरम करने को रख लिया। अभी कैसे फ्राई किया जाता है वो बता देते हैं। अभी इसे इजीली निकल जाता है इस तरीके से। अब इसे फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पे तेल गरम हो चुका है। अभी यहाँ पे एक एक, एक वड़ा लेके इसमें हमें डालते जाना है। देख सकते हो अभी अपने आप ऊपर आने के बाद ही इसे हमें टच करना है। बहुत ही अच्छी तरह से फुला फुला बनकर तैयार हो जाता है। वो तेल गरम अच्छा चाहिए, यदि ठंडा तेल होगा ना तो हमारा वड़ा फूलेगा नहीं, कुछ भी नहीं। आप देख सकते हो एकदम अच्छी तरह से ये ऊपर आ चुका है। यहाँ पे मैंने आपको स्किप करके नहीं बताया। अभी यहाँ पे मैं झारा ले लेती हूँ, झारे से इसे छिड़क छिड़क करना है। जैसे हम आलू पूरी या पूरी नॉर्मल बनाते हो कैसे बनाते, तो सेम वही प्रोसेस है, खाली ये उड़द दाल का वड़ा है दोस्तों। आप इसे वड़ा कहो, पूरी को, जो आपको बोलना है आप इसे कहो। आप देखो अभी इजीली ये धीरे धीरे करके फूल रहा है एकदम आसान तरीके से। वाह, है ना। इस तरीके से इसे छिड़कते जाना है। छोटी छोटी बातें दोस्तों खाली फॉलो करना है, आपका ये वड़ा इस तरीके से बनकर तैयार होगा। जो भी खाएगा ना दोस्तों खाते ही जाएगा, खाते ही जाएगा। अब इसे अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई करना है। यहाँ पे मैं आपको स्किप नहीं करने वाली हूँ, क्योंकि एक एक वड़ा कैसे फुला जाता है वो मैं आपको बताऊंगी। आप जब घर पे बनाओगे ना तो आपका जो वड़ा एकदम बढ़िया बनना चाहिए, पूरी के जैसे टमटम फुला हुआ। वाह, है ना। और एक बार बहुत ही बढ़िया लगता है, ये खाओगे तो खाते ही जाओगे। देख सकते हो मैंने थोड़ा भी स्किप किया नहीं, कुछ भी नहीं। नहीं तो आप बोले बातें ज़्यादा करते हो, काम कम करते हो। नहीं दोस्तों, आप हमें बताते हो ना तो मुझे अच्छा नहीं लगता, पर मैं आपको अच्छा सिखाने को बोलती हूँ, जैसे मेरे से होता है मैं आपको बताती हूँ दोस्तों। अभी ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया, हल्की बबल्स कम होने के बाद ही इसे निकालना है। आप ये तुरंत निकाल दोगे, चलो वड़ा फूल या निकालो तो ये अंदर से कच्चा रहेगा, फिर खाने में मज़ा आएगी नहीं। अभी एकदम फूला फूला टम टम जैसे हमारा वड़ा बनकर तैयार हो गया। बनकर तैयार हो गया हमारे पितृपक्ष स्पेशल उड़द दाल के वड़े, वो भी एकदम पूरी के जैसे फूले फूले। मैं एक वड़ा आपको लेके बता देती हूँ, आप जैसे कितना बढ़िया सा फूला एकदम पूरी के जैसे है ना। जो भी इसे बनाएगा ना दोस्तों एकदम परफेक्ट बनाएगा, वो भी पहली बार। रिजल्ट से तो मालूम हो ही चुका होगा, ऑयल थोड़ा यानी थोड़ा भी नहीं, जब वड़े बनाते तो ऑयली ऑयली बन जाते। यहाँ पर मैंने आपको छोटी छोटी बातें बताई, उम्मीद करूँगी तरीका बहुत ही पसंद आया होगा। अभी तोड़ के बता देती हूँ, वाह ईजिली ये टूट रहा है एकदम ईजिली। और यहाँ पे बिना सोडे के हमने बनाया, एकदम बिना सोडे के। देख सकते हो कितना फूला फूला है वड़ा बनकर तैयार हो गया है।